आजकल की तेज तर्रार जिंदगी में हमारी पेंट्री या रेफ्रिजरेटर में expired खाने का पाए जाना एक बेहद आम बात है। क्या चीज कब से रखी हुई है पता ही नहीं रहता। कोई भी चीज खाने से पहले हमें डेट चेक कर लेना आवश्यक है, क्योंकि expired खाद्य पदार्थ खाने से कई तरह की बीमारियां और दिक्कतें पैदा हो सकती है, जो जानलेवा भी साबित हो सकती है। समाप्त या expired खाद्य पदार्थ ऐसे पदार्थ है जिसकी अनुशंसित या फिर बताई गई expired की तारीख पार हो चुकी है और जिसे निर्माता उस बिंदु के रूप में निर्धारित करता है जिसके बाद भोजन खाने के सुरक्षित नहीं रहता। एक्सपायरी डेट वैज्ञानिक परीक्षण पर आधारित, जो ये निर्धारित करती है कि भोजन कब सबसे सुरक्षित और ताजा है। जब ये तिथि पार हो जाती है, भोजन के गुणों में गिरावट, खतरनाक बैक्टीरिया बढ़ने या इसके पोषण मूल्य में कमी के कारण भोजन की गुणवत्ता खराब हो सकती है। इसे खाने से कई परेशानियां हो सकती है, जैसे उल्टी, फूड पॉइजनिंग, दस्त, बुखार आदि। गंभीर मामलों में अस्पताल में भर्ती या मौत भी हो सकती है। समाप्ति तिथियां माइक्रोबियल वृद्धि, पोषक तत्व क्षरण, संवेदी परिवर्तन, तापमान नियंत्रण और उपयोग की गई पैकेजिंग के प्रकार के आधार पर निर्धारित की जाती है। माइक्रोबियल परीक्षण काफी जरूरी है, क्योंकि इससे उन हानिकारक बैक्टीरिया की वृद्धि का अंदाजा लगता है जो खाने को खराब करते हैं। ऐसे कई कारक हैं जिससे खाद्य पदार्थों की शेल्फ लाइफ पे प्रभाव पड़ता है और जो खाने को खराब कर सकता है, जैसे उत्पाद विशेषताएं जो भोजन की शेल्फ लाइफ को प्रभावित करती है। विभिन्न खाद्य पदार्थों में नमी, पीएच और पोषक तत्वों का स्तर अलग-अलग होता है, जिससे उनके खराब होने की संभावना प्रभावित होती है। पैकेजिंग भी एक अहम भूमिका निभाती है। उपयोग किए जाने वाली पैकेजिंग का प्रकार, ऑक्सीजन जोखिम, नमी नियंत्रण और प्रकाश संचारण जैसे कारकों को प्रभावित करके भोजन के शेल्फ जीवन को प्रभावित कर सकता है। पैकेजिंग सामग्री एक भौतिक बाधा के रूप में कार्य करती है, जो भोजन को संभालने और हर तरीके से बचाने का कार्य करती है। खाद्य अखंडता पर उनके प्रभाव के कारण भंडारण की स्थितियां मौलिक है। तापमान, आर्द्रता और प्रकाश के संपर्क में आने से खाद्य उत्पादों की गिरावट तेज या कम हो जाती है। प्रसंस्करण और उसके तरीके भी खाने की शेल्फ लाइफ को प्रभावित करते हैं। ये माइक्रोबियल वृद्धि को रोककर खाने की गुणवत्ता बनाए रखने और खाने की शेल्फ लाइफ भी बढ़ाती है।
प्रसंस्करण कई प्रकार से किया जाता है, जैसे आप प्रेशराइजेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसने खाने को एक नियमित समय के लिए एक विशिष्ट तापमान पर गर्म किया जाता है, जिससे हानिकारक बैक्टीरिया मरते हैं और खाने की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। डिब्बाबंदी से भी आप खाने को बचा सकते हैं। जब आप खाने को कस के सील करेंगे, इतना कि इसमें हवा तक ना जा सके और एक निर्धारित तापमान पर रखेंगे, जिससे कीटाणु मर जाए, तब आप खाने को अच्छे से बचा सकते हैं। फ्रीजिंग से भी आप खाने को लंबे से लंबे समय तक, लगभग महीनों तक सुरक्षित रख सकते हैं। इसमें तापमान को हिमांक बिंदु से नीचे करना शामिल है, जिससे कीटाणु की वृद्धि और एंजाइमेटिक गतिविधि को रोका जा सकता है। फ्रीजिंग खाद्य पदार्थों की बनावट, स्वाद और पोषक सामग्री को बनाए रखने में मदद करती है। निर्जलीकरण, जिसमें खाद्य पदार्थों से पानी निकला होता है और एक ऐसा वातावरण बनाया जाता है जिसमें कीटाणु विकसित नहीं हो सकते। ये प्रक्रिया फल, सब्जियां और मांस को सुरक्षित करने के लिए इस्तेमाल होती है, जिससे इन सभी चीजों को ज्यादा समय के लिए शुद्ध रखा जा सकता है। किण्वन प्रक्रिया से भी आप भोजन को सुरक्षित रख सकते हैं। ये एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें कीटाणुओं द्वारा शर्करा को अल्कोहल, एसिड या गैसों में परिवर्तित करना शामिल है। यह विधि न केवल खाने को स्वाद या बनावट को बरकरार रखती है, बल्कि एक अल्कोहलिक वातावरण बनाकर उसकी शेल्फ लाइफ को भी बढ़ाती है। एक आखिरी विधि है पैकेजिंग सामग्री, जिसमें खाने को पूरी तरह वैक्यूम सील किया जाता है, सारी हवा निकाल दी जाती है, जिससे एरोबिक बैक्टीरिया नहीं उग पाते हैं और खाना सुरक्षित रहता है। ऐसी विधि मांस और पनीर को सुरक्षित करने में काम आती है। कुछ सुझाव है जिससे आप खराब खाने को खरीदने से बच सकते हैं, जैसे पहले सर्वोत्तम बनाम उपयोग करें। इन लेबलों में फर्क करना सीखें, क्योंकि इससे आपको समझ में आएगा कि क्या भोजन उपयोग के लिए पर्याप्त है या उसे छोड़ देना चाहिए। उचित भंडारण प्रथाओं का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे फ्रीजिंग, जो खाने की शेल्फ लाइफ को बढ़ाने में मदद करती है, और अपनी इंद्रियों पे भरोसा करके भी आप खराब खाना लेने से बच सकते हैं, जैसे खराब गंध सुंध के, असामान्य बनावट को देख के या फफूंदी देख के। अंत में यही कहा जा सकता है कि खराब खाने का सेवन करना सेहत के लिए हानिकारक होता है। समाप्ति तिथियां मनमानी नहीं है, बल्कि ये खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए वैज्ञानिक परीक्षण पे आधारित है। निर्माताओं के दिशा निर्देश का पालन करना और शेल्फ जीवन को प्रभावित करने वाले कारकों को समझना हमारे लिए अति आवश्यक है। हम प्रसंस्करण की सभी विधियों का अच्छे से पालन करके खाने को बचा सकते हैं और अपनी सेहत का भी अच्छे से ख्याल रख सकते हैं। हमें ही नहीं बल्कि सबको इन चीजों का ध्यान रखना चाहिए और जिसको ना पता हो उसे भी बताना चाहिए। याद रखें कि जब संदेह हो तो खेद जताने से बेहतर है सुरक्षित।